नमस्कार जोहार, मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की झारखंड की तमाम बड़ी खबरों को। बढ़ती गर्मी में निजी स्कूलों के समय में भी हो सकता है बदलाव। हाजी मतलूब इमाम। हाजी मतलूब इमाम अध्यक्ष झारखंड प्रदेश कांग्रेस कमेटी और झारखंड राबता हज कमेटी ने मुख्यमंत्री चंपई सोरेन से मांग की है कि हीटवेव और गर्मी को देखते हुए सरकारी स्कूलों की तरह निजी स्कूलों के समय में भी बदलाव किया जाए। कहा है कि हर दिन तापमान बढ़ने से बच्चों को स्कूल आने जाने में परेशानी हो रही है, उनके बीमार होने का भी खतरा इससे बढ़ जाता है, इसलिए सरकारी स्कूलों की तरह ही निजी स्कूलों के समय में बदलाव किए जाए। बता दें कि सरकार के सचिव स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड ने वर्तमान परिदृश्य एवं भीषण गर्मी को देखते हुए पाकुड़ जिला में संचालित सभी सरकारी एवं सरकारी सहायता प्राप्त विद्यालयों का समय प्रातः सात बजे से दोपहर एक बजे तक कर दिया है। ये आदेश कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, मॉडल विद्यालय एवं नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालय सहित अन्य विद्यालयों पर भी लागू होगा। ये आदेश कल यानी छह अप्रैल से लागू किया गया है। सभी विद्यालयों के प्राचार्य, प्रधानाध्यापक, प्रभारी प्रधानाध्यापक एवं वार्डन को निर्देश दिया गया है कि बदले हुए समय के अनुसार ही स्कूल का संचालन करना है। रांची में आज से तीन दिनों तक आंधी बारिश, इन जिलों में भी येलो अलर्ट। झारखंड के कई जिलों में आज से मौसम का मिजाज बदल चुका है। राज्य के कई हिस्सों में आज से तीन दिन तक आंधी पानी के आसार हैं। गर्जन के साथ बारिश हो सकती है। हवा की गति भी सामान्य से तेज रह सकती है। इसको लेकर मौसम केंद्र ने अलर्ट भी जारी किया है। गौरतलब है कि झारखंड में गर्मी ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। भीषण गर्मी से लोग काफी परेशान हैं। कई जिलों के तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से पार हो चुके हैं। ऐसे में यह बारिश लोगों को काफी आराम देगी। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में साइक्लोनिक सर्कुलेशन बन रहा है। इस वजह से सात अप्रैल से नौ अप्रैल तक राज्य के कई हिस्सों में बारिश के आसार हैं। आठ अप्रैल को राज्य में कहीं कहीं मेघ गर्जन के साथ तेज हवा चलेगी। सात अप्रैल के मुकाबले आठ अप्रैल को हवा की रफ्तार दस किलोमीटर कम होगी। इस दिन हवा की गति चालीस किलोमीटर तक हो सकती है। वज्रपात की आशंका भी व्यक्त की गई है। इसी तरह नौ अप्रैल को राज्य के दक्षिणी हिस्से में मेघ गर्जन, तेज हवा और वज्रपात के साथ बारिश की बात कही गई है। बारिश को कारण चार से पाँच डिग्री तक की गिरावट हो सकती है। मौसम विभाग की रिपोर्ट के अनुसार दस अप्रैल को राज्य के दक्षिणी और मध्य भाग में कहीं-कहीं हल्के दर्जे की बारिश हो सकती है। इस दायरे में रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ जिले के साथ पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा जिला आएगा। लगभग मौसम का मिजाज ग्यारह और बारह अप्रैल को भी कुछ इसी तरह रहने वाला है। इस दौरान अधिकतम और न्यूनतम तापमान में भी अंतर देखने को मिलेगा। अधिकतम तापमान पैंतीस डिग्री और न्यूनतम तापमान इक्कीस डिग्री तक रह सकता है। झारखंड के पलामू टाइगर रिजर्व में फिर दिखा बाघ, कैमरा ट्रैप में कैद हुई तस्वीर। झारखंड के लातेहार जिले के पलामू टाइगर रिजर्व में अपने आसपास होने वाली किसी भी गतिविधि को भांप कर तस्वीर लेने वाले कैमरा ट्रैप में फिर से एक बाघ की तस्वीर कैद हुई है। पीटीआर के घने जंगलों में चार बाघों की उपस्थिति लगातार बनी हुई है। उनकी गतिविधियों पर नजर रखने के लिए अलग-अलग जगहों पर सौ से अधिक कैमरा ट्रैप लगाया गया है। बाघ की मौजूदगी वाले इलाकों में कैमरा लगाने का सकारात्मक परिणाम दिख रहा है। बाघ की आकर्षक तस्वीर सामने आने से पीटीआर प्रबंधन में जहां खुशी की लहर है, वहीं दूसरी ओर सुरक्षा व्यवस्था को और पुख्ता कर दिया गया है। पलामू टाइगर रिजर्व के फील्ड डायरेक्टर कुमार आशुतोष ने जानकारी दी कि पीटीआर में अब लगातार बाघ की उपस्थिति दर्ज हो रही है। ये बेहद खुशी की बात है। अवैध खनन मामले में बढ़ सकती है हेमंत की मुश्किलें, ईडी ने एनजीटी को बताया। पंकज मिश्रा है इसका मास्टरमाइंड, तेरह मई को सुनवाई। अवैध खनन मामले में झारखंड के पूर्व सीएम हेमंत सोरेन की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इस मामले में ईडी ने चार्जशीट दाखिल कर कोर्ट को उनकी संलिप्तता की जानकारी तो दी ही है, लेकिन अब उनकी मुसीबत अवैध खनन मामले की वजह से बढ़ सकती है। ऐसा इसलिए कि ईडी ने एक शपथ पत्र के माध्यम से नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल पूर्वी जोन कोलकाता को विस्तृत जानकारी दी है, जिसमें ईडी ने बताया है कि साहिबगंज जिले में हुए एक हज़ार करोड़ से अधिक के अवैध खनन का मास्टरमाइंड पंकज मिश्रा है। वह पूर्व सीएम का विधायक प्रतिनिधि भी रह चुका है। पंकज मिश्रा ने राजनीतिक संरक्षण और सरकारी मैकेनिज्म का इस्तेमाल करते हुए अवैध खनन किया है। एनजीटी में अब इस मामले की सुनवाई तेरह मई को होगी। पंकज मिश्रा हेमंत सोरेन के विधायक प्रतिनिधि रह चुके हैं। मुक्ति संस्था ने 43 अज्ञात शवों का किया अंतिम संस्कार। रविवार को मुक्ति संस्था के द्वारा जुमार नदी रांची के तट पर 43 अज्ञात शवों का पूरे विधि विधान से अंतिम संस्कार किया गया है। संस्था के सदस्य रिम्स रांची के मोर्चरी गृह से अज्ञात शवों को निकालकर पैक कर जुमार नदी के तट पर लेकर गए। इस दौरान संस्था के अध्यक्ष प्रवीण लोहिया ने अज्ञात शवों को मुखाग्नि दी। प्रवीण लोहिया ने बताया कि मुक्ति संस्था द्वारा अब तक कुल एक हजार सात सौ तेईस अज्ञात शवों का अंतिम संस्कार किया गया है। अंतिम अरदास परमजीत सिंह टिंकू ने किया। मौके पर संस्था ने अन्य सदस्य रवि अग्रवाल, रतन अग्रवाल, आशीष भाटिया, हरीश नागपाल, आदित्य राजगढ़िया, केवल किशोर, राजेश विजयवर्गीय, सुनील अग्रवाल, सुदर्शन अग्रवाल सहित अन्य भी उपस्थित रहे। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर के अपडेट मिलते रहें। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। रांची में बेकाबू थार ने स्कूटी में मारी टक्कर, दो लोगों की दर्दनाक मौत। रांची के कमरटोली चौक पर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। यहां तेज रफ्तार थार ने एक स्कूटी को टक्कर मार दी। इस घटना में दो युवकों की दर्दनाक मौत हो गई है। मृत युवक की पहचान गढ़वा के कांडी निवासी 27 वर्षीय अनुज कुमार और 25 वर्षीय अंकुश कुमार के रूप में हुई। स्थानीय लोगों के अनुसार गाड़ी में सवार लोग शराब के नशे में थे और वे कहीं से पार्टी मना कर आ रहे थे। घटना शनिवार रात करीब साढ़े आठ बजे की है। स्कूटी सवार दो युवक रांची के करमटोली चौक की ओर से आ रहे थे और लोकायुक्त कार्यालय के पास मुड़कर वापस करमटोली चौक की ओर जाने का प्रयास कर रहे थे, जबकि थार गाड़ी का चालक एसएसपी आवास होते हुए करमटोली चौक की ओर जा रहा था। स्थानीय लोगों के अनुसार कटिंग के पास जैसे ही दोनों युवक ने स्कूटी मोड़ने का प्रयास किया, तभी विपरीत दिशा से आ रहे थार के चालक ने स्कूटी में जोरदार धक्का मार दिया और स्कूटी सहित दोनों युवक को घसीटते हुए करमटोली चौक के समीप स्थित प्रेस क्लब के पास तक ले गए। एक युवक की तो मौके पर ही मौत हो गई, वहीं दूसरी वहां छटपटा रहा था। आनन फानन में उसे इलाज के लिए रिम्स ले जाया गया, जहां चिकित्सक ने दोनों युवकों को मृत घोषित कर दिया।
डबल मर्डर केस में तोरपा के पूर्व जेएमएम विधायक पौलुस सुरीन दोषी करार। तोरपा के पूर्व जेएमएम विधायक पौलुस सुरीन को एक मामले में कोर्ट ने दोषी करार दिया है। उन्हें दोषी खूंटी के कर्रा में 11 साल पहले हुए दोहरे हत्याकांड में एमपी एमएलए कोर्ट ने शनिवार को करार दिया। मामले की सुनवाई करते हुए विशेष न्यायाधीश दिनेश कुमार की अदालत ने सजा के बिंदुओं पर सुनवाई के लिए 10 अप्रैल की तारीख तय की। मामला 27 मई 2013 का है। इस दौरान पौलुस और जेठा अंधाधुंध फायरिंग कर ठेकेदार भूषण सिंह और राम गोविंद सिंह की हत्या हुई थी। ए के सैंतालीस से गोली मारी गई थी। दरअसल इस दौरान ठेकेदार भूषण सिंह पर महिला से रेप का आरोप लगा था। इस पर जांच में केस फर्जी मिलने पर पुलिस ने जांच बंद कर दी थी। इसके बाद भूषण की गिरफ्तारी के लिए विधायक ने कर्रा में थाना में धरना दिया था। रांची में बोले सीएम चंपई सोरेन, महागठबंधन की लड़ाई भाजपा की विचारधारा के खिलाफ। किसी भी प्रत्याशी के साथ कोई व्यक्तिगत लड़ाई नहीं है, बल्कि महागठबंधन की लड़ाई भाजपा की विचारधारा के खिलाफ है। लोकसभा चुनाव में महागठबंधन 14 सीटों पर अपनी जीत दर्ज करेगा, क्योंकि भाजपा के असली राजनीतिक चाल चरित्र से लोग वाकिफ हो चुके हैं। ये बातें मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कही। सीएम चंपई सोरेन शनिवार को रांची के एक टीवी चैनल के कार्यक्रम में बोल रहे थे। सीएम ने आगे कहा कि महागठबंधन को तोड़ने के सारे प्रयास विफल हो चुके हैं। भाजपा के लगातार प्रयास के बाद भी झारखंड में महागठबंधन पूरी तरह एकजुट है। सीएम ने कहा कि झारखंड को आगे ले जाना है। निजी कंपनियों में पचासी प्रतिशत स्थानीय लोगों को नौकरी मिलनी चाहिए। भाजपा के लोग झारखंडियों का विकास करना नहीं चाहते हैं, सिर्फ सत्ता पाने के लिए राजनीति करते हैं। अलग झारखंड राज्य के लिए आंदोलन झामुमो ने किया, कुर्बानी दी और पुरोहित भाजपा बन गई है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार झारखंड के साथ भेदभाव करती है। जब केंद्र की सरकार ने गरीबों के लिए आवास का आवंटन नहीं किया तो राज्य सरकार ने अबुआ आवास योजना शुरू की है ताकि कोई भी गरीब आवास विहीन नहीं रहे। एडीजी अनुराग गुप्ता और रघुवर दास के प्रेस सलाहकार को बड़ी राहत, हार्स ट्रेडिंग मामले में अब नहीं चलेगा केस। राज्यसभा चुनाव 2016 से जुड़े हार्स ट्रेडिंग से संबंधित मामले में आरोपी तत्कालीन एडीजी अनुराग गुप्ता व पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के प्रेस सलाहकार रहे अजय कुमार को राहत मिल गई है। अपर न्यायायुक्त प्रकाश झा की अदालत ने राज्यसभा चुनाव 2016 में हुए हार्स ट्रेडिंग से संबंधित जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र में दर्ज मामले में दायर क्लोजर रिपोर्ट पर सुनवाई की। मामले के शिकायतकर्ता गृह विभाग के अपर सचिव अविनाश चंद्र ठाकुर ने अपना पक्ष रखा। उन्होंने मामले में झारखंड पुलिस द्वारा किए गए अनुसंधान को सही बताया। श्री ठाकुर ने जगन्नाथपुर पुलिस द्वारा दायर क्लोजर रिपोर्ट पर आपत्ति नहीं जताई। इसके बाद अदालत ने मामले में पुलिस द्वारा सौंपी गई क्लोजर रिपोर्ट को स्वीकार करते हुए केस बंद करने का आदेश दिया। चक्रधरपुर में मिनी नकली शराब फैक्ट्री का हुआ भांडाफोड़, नकली शराब बनाने का सामान सहित झारखंड सरकार का स्टिकर बरामद।
पश्चिम सिंहभूम के चक्रधरपुर के म्यूनिसिपैलिटी हरिजन बस्ती क्षेत्र के एक मकान से पुलिस ने नकली शराब बनाने की फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है। यहां से पुलिस ने भारी मात्रा में बड़े-बड़े ब्रांड के नकली शराब से भरी बोतलें बरामद की हैं। वहीं नकली शराब बनाने के तमाम सामानों की भी बरामदगी हुई है। जिन सामानों की बरामदगी हुई है उसमें Jharkhand सरकार का शराब की बोतलों में लगने वाला स्टिकर भी शामिल है। पुलिस ने इस मामले में चार युवकों को हिरासत में लिया और चारों युवकों से पुलिस की पूछताछ जारी है। चक्रधरपुर के सरकारी लाइसेंसी विदेशी शराब दुकानों में नकली शराब मिलने की शिकायत कोई नई नहीं है। आए दिन लोग इस तरह की शिकायत करते रहते हैं। चक्रधरपुर में नकली शराब धड़ल्ले से बिक रही है, लेकिन आज तक इस मामले में न तो कभी गंभीरता से जांच हुई और न ही कोई कार्रवाई के लिए ठोस कदम बढ़ाए गए थे। लेकिन रविवार के दिन चक्रधरपुर पुलिस की कार्रवाई ने सभी के होश उड़ा दिए। चक्रधरपुर के बीच शहर के पौष इलाके में स्थित म्यूनिसिपैलिटी हरिजन बस्ती क्षेत्र में एक मकान से पुलिस ने नकली शराब बनाने की फैक्ट्री का उद्भेदन किया है। जलाशयों और जल स्रोतों को अतिक्रमण मुक्त कराएं मुख्य सचिव। मुख्य सचिव एल खियांगते ने आसन्न गर्मी को देखते हुए सभी नगर निकायों को पेयजल की संकट के समाधान के लिए टास्क फोर्स बनाने का निर्देश दिया है। वहीं राज्य एवं स्थानीय स्तर पर कंट्रोल रूम बनाकर टोल फ्री नंबर जारी करने को कहा है, ताकि किसी जगह पानी की समस्या हो तो लोग इसके जरिए अपनी समस्या रख सकते हैं। कंट्रोल रूम पानी की आपूर्ति सुनिश्चित कराएगा। सीएस ने टैंकरों से जलापूर्ति अधिक से अधिक कराने को कहा है। नए टैंकरों की खरीद के लिए जल्द टेंडर की प्रक्रिया संपन्न कराने का भी निर्देश दिया गया है। विगत दिनों वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से भी ये बातें उन्होंने सभी निकायों को कही थी। सीएस ने इसके अलावा चापाकलों की मरम्मत युद्ध स्तर पर कराने को कहा है। इसके लिए नगर विकास राशि उपलब्ध कराएगा। कोडरमा पीएचसी में जला दी गई लाखों की दवा, वजह जानकर हो जाएंगे हैरान। स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही से पीएचसी कोडरमा में लाखों रुपए की दवाइयां एक्सपायर हो गई हैं। पीएचसी में लंबे समय से ये दवाइयां पड़ी हुई थीं। इन्हें पीएचसी में इलाज के लिए आने वाले मरीजों के बीच निःशुल्क वितरण किया जाना था, लेकिन दवा पीएचसी के स्टोर रूम में ही शोभा की वस्तु बनकर रह गई और एक्सपायर हो गई। बता दें कि इन दवाइयों को पीएचसी के प्रसव कक्ष के पीछे जलाया जा रहा था, लेकिन इसकी भनक मीडिया को लग गई। जलाई जा रही दवाइयों में बीपी के साथ एंटीबायोटिक, विटामिन और आयरन की दवाई थी, जिसमें अधिकांश दवाइयों की एक्सपायरी डेट 2022 और मार्च 2023 की देखी गई। वहीं कई दवाइयों में न तो एक्सपायरी डेट और न ही बैच नंबर लिखा हुआ दिखा। ऐसे में लाखों रुपए की दवाइयां विभाग की लापरवाही से जलकर राख हो गई। यही नहीं, प्रसव कक्ष के एक कमरे को स्वास्थ्य कर्मियों ने सहिया का रूम बताया, जबकि इस रूम में भी भारी मात्रा में दवाइयां रखी गई थी। हटिया स्टेशन से विजयवाड़ा भेजे जा रहे सात नाबालिग बरामद, तीन तस्कर गिरफ्तार। रेलवे पुलिस की नन्हे फरिश्ते टीम ने सात नाबालिगों को मानव तस्करों के चंगुल से बचाया। सभी नाबालिगों को रांची के हटिया रेलवे स्टेशन से विजयवाड़ा भेजा जाना था। इस कार्रवाई में तीन मानव तस्करों को भी गिरफ्तार किया गया है। आरपीएफ पोस्ट हटिया की एएचटीयू टीम और रांची डिवीजन की फ्लाइंग टीम के साथ नन्हे फरिश्ते टीम द्वारा हटिया स्टेशन पर बाल एवं मानव तस्करी के खिलाफ चलाए गए अभियान में तीन मानव तस्करों को पकड़ा गया और आरपीएफ की ओर से जारी लिखित बयान में बताया गया है कि स्टेशन पर चेकिंग के दौरान देखा गया कि सात नाबालिग लड़के और तीन व्यक्ति प्लेटफॉर्म नंबर एक पर एक्सकेलेटर के नीचे ट्रेन नंबर एक आठ छः तीन सात एक्सप्रेस के आने का इंतजार कर रहे थे। संदेह के आधार पर प्रदीप प्रज्ञा, बबलू राम और सुरेश कश्यप को हिरासत में लिया गया है। कड़ाई से पूछताछ करने पर तीनों तस्करों ने बताया कि वही लोग सातों बच्चों को स्टेशन लाए थे और विजयवाड़ा जाने के लिए ट्रेन में बैठाने वाले थे। सभी बच्चे पलामू और गढ़वा के रहने वाले हैं। देवघर में आधी रात घर में लगी आग, बच्चे की खुली नींद तो चिल्लाया, घर का सामान जला, मदद की लगाई गुहार। देवघर जिले से घर में आग लगने का मामला प्रकाश में आया है। आगजनी में घर में रखे चावल, मुर्गी सहित कई सामान जलकर राख हो गए। अच्छी बात यह रही कि किसी व्यक्ति के जान के नुकसान नहीं हुई है। आगजनी की घटना देर रात की बताई जा रही है। वहीं किन वजहों से आग लगी है, इसका पता नहीं चल पाया है। घटना की जानकारी पुलिस को दी गई है। पुलिस मौके पर पहुंचकर पूछताछ की। आग लगने की यह घटना देवघर जिले के खागा थाना क्षेत्र के घोड़ादहा गांव की है। यहां रहने वाले छोटेलाल मुर्मू के घर में शनिवार की देर रात्रि में आग लग गई। आग लगने से अफरा तफरी मच गई। आग लगी की इस घटना में गृहस्वामी का काफी नुकसान होने का अनुमान लगाया गया है। बताया जाता है कि छोटेलाल मुर्मू अपने परिवार और तीन बच्चे के साथ जिस घर में आग लगी उसी घर के एक कमरे में सो रहा था। आधी रात को जब छोटा बच्चा का नींद से जगा तो सारा घर धुआं से भरा पाया, जिसके बाद हल्ला कर उसने सभी को जगाया। बच्चे के हल्ला करने पर सारे घर के परिवार जाग गए और घर से बाहर आकर हल्ला करने लगे। आवाज सुनकर ग्रामीण पहुंचे और आग बुझाने की कोशिश करते रहे। जब तक आग पर काबू पाया तब तक घर में रखा सामान जलकर राख हो चुका था। ईडी ने एनजीटी में दाखिल किया हलफनामा, बताया पंकज मिश्रा ने कराया एक हजार करोड़ का धंधा। अवैध खनन मामले में ईडी ने एनजीटी में हलफनामा दाखिल किया है। हलफनामे में ईडी ने बताया है कि पंकज मिश्रा ने ही 100 करोड़ के खनन किया है। इस खनन के दौरान प्राप्त किए गए पैसों को उसने अपने सहयोगियों के खातों के माध्यम से सफेद कर उसे बेदाग संपत्ति के रूप में पेश किया। ईडी ने धन संशोधन निवारण अधिनियम 2002 के प्रावधानों के तहत आगे जांच जारी रखने की जानकारी एनजीटी को दी है। ईडी ने कहा कि 8 जुलाई 2022 को पंकज मिश्रा और उनके सहयोगियों के परिसरों की तलाशी ली गई थी। 25 जुलाई से लेकर 29 जुलाई 2022 तक ईडी ने कई संबंधित राज्य के अधिकारियों व कर्मचारियों की टीम द्वारा खदानों का संयुक्त सत्यापन और सर्वेक्षण कराया था। निरीक्षण में अवैध खनन और उनके अवैध परिवहन की पुष्टि हुई। आज तक 1000 करोड़ रुपए से अधिक का अवैध खनन हो चुका है। गिरिडीह के नामचीन बिल्डर ध्रुव सोंथलिया और जमीन माफिया दिलीप गोयंका के खिलाफ लोगों ने किया विरोध प्रदर्शन।
गिरिडीह के नामचीन बिल्डर ध्रुव सोंथलिया के खिलाफ रविवार को बाभन टोली में स्थानीय लोगों ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया और नारेबाजी की। विरोध प्रदर्शन में शामिल रतन अग्रवाल, आनंद केडिया, सुभी केडिया, विक्रांत केडिया, सुमित भदौलिया, कपिल चौधरी, संकट चौधरी समेत अन्य स्थानीय लोगों ने एसडीएम को ज्ञापन सौंपा है। आरोप लगाते हुए कहा कि कई लोगों के जमीन और घर के आवागमन के रास्ते को नाली और सड़क दिखाकर बिल्डर ध्रुव सोंथलिया और जमीन माफिया दिलीप गोयंका ने आसपास की जमीन को बेचा और अब कई लोगों को बिल्डर ध्रुव सोंथलिया और जमीन माफिया दिलीप गोयंका के इस साजिश का परिणाम भी भुगतना पड़ रहा है। और अब प्रखंड भवन निर्माण के लिए मिले दो सौ बयालीस दशमलव आठ चार करोड़ का हिसाब मांगा। तेरहवें वित्त आयोग भारत सरकार द्वारा आवंटित सहायता अनुदान राशि से प्रखंड वन निर्माण के लिए आवंटित राशि का अभी तक पूरा हिसाब नहीं मिल पाया है। भारत सरकार ने 31 मार्च 2024 तक लंबित उपयोगिता प्रमाण पत्र जमा करने की अंतिम समय सीमा तय की थी। Jharkhand सरकार को इस संबंध में पत्र भी लिखा गया था। वित्त विभाग ने इसके बाद ग्रामीण विकास, पंचायती राज, कल्याण विभाग, श्रम विभाग, वन पर्यावरण विभाग, आईटी, पर्यटन, शहरी विकास, महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग, ऊर्जा विभाग, ग्रामीण कार्य, जल संसाधन सहित सभी विभागों को पत्र लिखकर लंबित उपयोगिता प्रमाण पत्र का हिसाब देने को कहा है। रील्स बनाओ, शॉर्ट्स बनाओ, मतदाताओं को जागरूक करो और निर्वाचन विभाग से इनाम पाओ। अगर आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं, डिजिटल कलाकार हैं और रील्स शॉर्ट्स बनाते हैं और सोशल मीडिया पर पोस्ट करते हैं तो आपके लिए निर्वाचन विभाग बेहतर मौका लेकर आया है। IG reels, shorts, music video बनाइए और सोशल मीडिया पर मतदाताओं को वोट डालने के लिए प्रेरित कीजिए। इसके एवज में आपको निर्वाचन विभाग पुरस्कृत करेगा। जी हां, यह मौका आसन्न लोकसभा आम चुनाव 2024 के लिए निर्वाचन विभाग की ओर से स्थानीय सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर और डिजिटल कलाकारों के लिए दिया जा रहा है। इसके लिए 10 अप्रैल तक आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा। इस संदर्भ में जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह डीसी कुमुद सहाय ने निर्देश जारी किया है। जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह डीसी कुमुद सहाय ने बताया कि मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय रांची द्वारा Jharkhand वोटर अवेयरनेस कंटेस्ट को 10 अप्रैल तक विस्तारित किया गया है। इसके तहत short film, music video, reel making तथा पोस्टर मेकिंग जैसी चार कोटि निर्धारित की गई है। प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेने के लिए विस्तृत जानकारी मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी की वेबसाइट से प्राप्त की जा सकती है। सभी कोटियों में प्रविष्टियां प्राप्त होने के उपरांत मुख्यालय स्तर पर गठित निर्णायक मंडली द्वारा उनमें से बेहतर रचनाओं को चयनित करते हुए प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय को पुरस्कृत किया जाएगा। पुरस्कारों का निर्णय करते समय संबंधित प्रतिभागी के सोशल मीडिया इंगेजमेंट को भी आधार बनाया जाएगा। प्रशिक्षु महिला आईएएस को बंधक बनाने और पुलिस पर पथराव मामले में पुलिस की बड़ी कार्रवाई, दस आरोपी गिरफ्तार। बीती रात पुलिस ने सघन छापेमारी कर विभिन्न थाना क्षेत्रों से विभिन्न कांडों में लंबित एक दर्जन से अधिक आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया।
खासतौर पर शिकारीपाड़ा थाना क्षेत्र में प्रशिक्षु महिला आईएएस प्रांजल ढांडा और अन्य अधिकारियों को बंधक बनाने वाले तीन लोगों और तालझारी थाना क्षेत्र में एसडीपीओ समेत पुलिसकर्मियों पर पथराव करने वाले सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है। दरअसल दो दिन पहले मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने पुलिस प्रशासन के साथ बैठक की थी और आपराधिक मामलों में लंबित आरोपियों को तुरंत गिरफ्तार करने का निर्देश दिया था। इसके बाद से पुलिस रेस है। इस क्रम में एक दर्जन से अधिक आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। दरअसल करीब डेढ़ माह पहले महिला प्रशिक्षु आईएएस प्रांजल ढांडा और शिकारीपाड़ा सीओ कपिल देव ठाकुर शिकारीपाड़ा प्रखंड के कोयला प्रभावित क्षेत्र लता कांदर गांव गए थे। वहां पर विकास योजनाओं का निरीक्षण करने और आगामी लोकसभा चुनाव के लिए मतदान केंद्रों का निरीक्षण करने आए थे। इस दौरान ग्रामीणों ने दोनों को बंधक बना लिया और इस मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। झारखंड के जिलों में विधि व्यवस्था के लिए गृह विभाग ने राशि आवंटित की। झारखंड के सभी जिलों में विधि व्यवस्था के लिए गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग ने दो दशमलव एक पाँच करोड़ की राशि आवंटित की है। इसको लेकर गृह सचिव ने आदेश जारी किया है। जारी आदेश में कहा गया है कि राशि की निकासी संबंधित जिला कोषागार से की जाएगी। झारखंड में तीन हजार व्यक्ति पर सिर्फ एक डॉक्टर, जाने डब्ल्यू एच ओ के मानक के अनुसार कितना होना चाहिए। झारखंड में स्वास्थ्य की आधारभूत संरचनाओं के साथ साथ डॉक्टरों की भारी कमी है। देश की तुलना में झारखंड अब भी काफ़ी पीछे है। हालिया रिपोर्ट के अनुसार देश में आठ सौ चौंतीस लोगों पर एक डॉक्टर है। वहीं झारखंड में तीन हज़ार लोगों पर एक डॉक्टर है, जबकि डब्ल्यू एच ओ के मानक के अनुसार एक हज़ार लोगों पर एक डॉक्टर होना चाहिए। हालांकि राज्य सरकार के अनुसार पहले की तुलना में राज्य में डॉक्टरों की संख्या बढ़ा दी गई है, आधारभूत संरचनाएं भी बढ़ाई गई हैं, लेकिन चुनौती बरकरार है। झारखंड के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा देने के लिए सरकार प्रयासरत है, लेकिन सुदूर ग्रामीण इलाकों तक इसकी पहुंच नहीं हो पाई है। झारखंड की और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ हमारे चैनल NEWS JHARKHAND पर। चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल आइकन को प्रेस करें। नमस्कार।